इन दिनों आप देख रहे होंगे कि सोशल मीडिया पर काफी सारे आपके प्यारी तीवी स्टार्स अपने बुड़ापे की पिच्चर्स शेर कर रहे हैं आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यूं हो रहा है तो दरसल इसके पीछे की असली कहानी चिपी है फेस अप नाम के एक अप में जिसका इस्तमाल करके तमाम टीवी सेलेप्स अपनी बुड़ापे की पिच्चर्स शेर कर रहे हैं आई आपको दिखाते हैं उन स्टार्स की एक एक जलक जो बुड़े होने के बाद कैसे लगेंगे देखें सबसे पहने अपने माहिर यानी पर्ल भी पुरी की इस फेस आप फोटो को फोटो में बुड़े माहिर ब्लाक फॉर्मल सूट में काफी हांसम लग रहे हैं और यकीनन बुड़ापे में भी पाथ कई दिलों पे छुरिया चलाएंगे तो वहीं इस लीग में अनुराफ की प्रेणा यानी एरिका फर्नांडेस भलाक कैसे पीछे रह सकते हैं देखें एरिका की ये फेसा फोटो इस फोटो में बुड़ी प्रेणा काफी क्यूट लग रही है और वाकई में उनकी इस तस्वीर को देखकर हम ये कह सकते हैं कि एरिका आग से 30-40 साल बाद भी काफी खुबसूरत ही लगेंगी अब विवेक धाया की ये ओल्ड एज फोटो देखें इनकी इस फोटो की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है विवेक बुड़ापे में तो और भी गुड लुकिंग और डाशिंग लगेंगे अब इस पिच्चर को देखें जी हाँ ये निशा रावन ही है निशा तो बुड़ापे में भी एक बार्ड भी डॉल की तरह काफी खुबसूरत लगेंगी अब सुयश राई की इस ओल्ड एज फोटो का क्या ही कहना इस पिच्चर में तो सुयश बिलकुल ही बदले लग रहे है सुयश इस फेस आफ फोटो में साउथ फिल्म के कोई विलर नसर आ रहे है तो वहीं आपके समीर यानी रंडी प्राई बुड़ापे में तो काफी क्यूट दिखेंगे तो वहीं कमिजियन क्रिश्चन अभिशेक ओल एज फोटो में किसी हॉलिवड आक्टर से कम नहीं लग रहे है अब बात करते हैं आक्टर करनवीर महरा की करनवीर महरा की बुड़ापे को देकर लगा कि करनवीर में स्यादा बदलाब नहीं आएगा कल सीवी के कुछ और सलिप्स हैं जिनकी फेसाफ फोटो वायरल हो रही है जिसको उनके फान ख्लाप शेर कर रहे है ये देखी दिपका ककर की फैन क्लाप ने उनकी बुड़ापे की फोटो शेर की दिपका इस फोटो में काफी खुब सूरत लग रही है और कह सकते हैं कि आप से 30 साल बाद भी दिपिका विलेज ग्रेस फुली। तो वहीं दिपिका के बदी शोईब बुडापे में भी कई लड़कियों की दिलों को घाय कर सकते हैं। फिर साफ फोटो में शोईब रितिक रोशन जसेन हज़र आ रहे हैं। तो वहीं बिग बॉस के कंटेस्टेंट रोमिल चौधरे भी ओल्ड एज में काफी सबर्दस लगेंगे। वेल तो इन सभी टीवी स्टार्स में से आपको किन का ओल्ड लुक सबसे ज़्यादा पसंद आया जरूर पताईए अपनी राए कमेंट सेक्शन में।